दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि तिरसठ परसेंट किसान अपनी खेती की शुरुआती सीजन में जमीन को गिरवी रख देते हैं, लेकिन इसका मुख्य कारण क्या है? तो एक रिपोर्ट कहती है पिछले खेती की सीजन में कम फसल उत्पादन के कारण में उन्हें पर्याप्त पैसा नहीं मिल पाया था। इसका मुख्य कारण है कम पानी या फिर अपर्याप्त वर्षा के कारण। लेकिन इस समस्या का समाधान क्या है वो आप लोगों को वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद ही पता चलेगा। भारत में कई किसान पानी की कमी की वजह से जूझ रहा है और पानी की कमी की वजह से फसल की वृद्धि और सही तरीके से उपज ना मिलने के कारण बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ रहा है और इसके कारण पोषण की कमी, आर्थिक हानि और भूमि गिरवी रखने जैसे समस्या उत्पन्न होते हुए देखने को मिलता है। तो आइए आप जानते हैं कि फसल में पानी की कमी की वजह से कुछ समस्याओं के बारे में। सबसे पहला, फसल में पानी सही तरीके से नहीं मिलने के कारण पर्याप्त मात्रा में नमी नहीं मिल पाता है, जिससे फसल का वृद्धि रुक जाता है और धीरे-धीरे फसल खराब हो जाता है। दूसरा, फसल में पानी कम मिलने के कारण उन्हें पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व उपलब्ध नहीं हो पाता है, जिससे फसल का वृद्धि तो रुकता ही है और साथ ही साथ विभिन्न प्रकार की न्यूट्रिशन की कमी भी देखने के लिए मिलता है। तीसरा, पानी की कमी के कारण उन्हें पर्याप्त मात्रा में उपज नहीं मिल पाता है, जिससे किसानों को आर्थिक हानि की सामना करना पड़ता है। चौथा, किसानों को पानी की पंप किराए में लेना पड़ता है या फिर एक जगह से दूसरे जगह पानी ले जाने में उन्हें बहुत ही ज़्यादा खर्चा हो जाता है। पांचवा, खराब फसल उपज के कारण उन्हें आर्थिक समस्याओं की सामना करना पड़ता है, जिससे जमीन गिरवी रख देते हैं। लेकिन अब आपके लिए एक समाधान है। जी हाँ, Alsta Hydrogel, जैसे कि मेरे हाथ पर आप लोग देख पा रहे हैं। दोस्तों, Alsta Hydrogel एक पोटासियम आधारित क्रॉस लिंकिंग हाइड्रोजेल पॉलीमर है। जब इसे मिट्टी में मिलाया जाता है तो ये पानी को अवशोषित करके मिट्टी की जल धारण क्षमता को बढ़ाता है और मिट्टी की गुणवत्ता को भी सुधराता है। ये पानी को धीरे-धीरे पौधे तक पहुंचाता है, जिससे पौधे को लगातार नमी मिलती रहती है। जब Alsta Hydrogel पानी के संपर्क में आता है तो ये पानी को अवशोषित कर लेता है और अपने पॉलीमर नेटवर्क में पानी को बनाए रखता है। जैसे मिट्टी सूखता है ये पानी को धीरे-धीरे छोड़ता है, जिससे पौधे को निरंतर नमी मिलती रहती है। तो आइए आप जानते हैं इस Alsta Hydrogel का कुछ फायदे के बारे में। सबसे पहला, ये मिट्टी की जलधारण क्षमता को बढ़ाता है, जिससे सिंचाई की आवश्यकता कम होता है। दूसरा, सूखे के दौरान में भी पौधे को नमी मिलती रहती है। तीसरा, ये मिट्टी में पोषक तत्वों को बनाए रखता है और माइक्रोबियल एक्शन को भी बढ़ाता है। और चौथा, फसल की गुणवत्ता और उपज को भी बढ़ाता है। और पांचवा, पर्यावरण के लिए भी ये सुरक्षित है। और छोटा जो फायदा है इसका, विभिन्न प्रकार की मिट्टी में या फिर विभिन्न प्रकार खाद के साथ इसको मिला करके आप लोग डाल सकते हैं। आप जानते हैं इसे कैसे उपयोग करें। सबसे पहला, Alsta Hydrogel को आप लोग बुआई के समय सीधी मिट्टी में मिला सकते हैं। दूसरा, बीज पर Alsta Hydrogel को कोटिंग कर सकते हैं। और तीसरा, इसे मिट्टी की ऊपरी सतह पर छिड़क सकते हैं। आप जानते हैं इस Alsta Hydrogel का डोज के बारे में। तो सबसे पहला, जब आप लोग किसी भी फसल में ब्रॉडकास्टिंग करते हैं यानी कि खाद को छिड़कते हैं, तो उस समय आप लोगों को इसको 3 से 4 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से डाल सकते हैं। युवा पौधे के लिए प्रति पेड़ 20 से 30 ग्राम आप लोग डाल सकते हैं और पूर्ण रूप से विकसित पेड़ के लिए प्रति पेड़ 100 से 200 ग्राम मिलाया जा सकता है। और उसके अलावा चौथा, पेड़ के रोपाई के लिए प्रति गड्ढे 10 से 15 ग्राम डाल सकते हैं। तो दोस्तों, इस Alsta Hydrogel को आज ही आजमाइए और इसे जान पहचान किसानों के साथ सुझाइए और इसे खरीदने के लिए या अधिक जानकारी के लिए इस नीचे दिया गया लिंक पर आप लोग क्लिक कीजिए। धन्यवाद।